हेलो दोस्तो आईए आज हम जानेंगे वर्ल्ड के टॉप टैन मार्शल आटिस्ट जो टॉप टैन में आते हैं तस्वे नमबर पर वो है स्कॉट एड़ केंस जिनकी आपने मूवी देखी होगी अंडिसिपूटेड इसकी बहुत सारी सीरीज हैं जो आप देख सकते हैं जिसम पर वो अपने मार्शल आट स्केल्स टेक्निक्स उस पर वो टीच करते हैं तो आप भी वहां से सीख सकते हैं नौवे नमबर पर आते हैं सैमो हंग जो की एक सबोर्टिंग एक्टर का रोल प्ले करते हैं बहुत सी मार्शल आट मूवीज में और ये मार्शल आट के प्रती डेडिकेटिड हैं और अपने आपको मार्शल आट में बहुत अच्छे लेवल पर लेके जा चुके हैं इसके बाद आते हैं आठवे नमबर पर माइकल चेफ आइट जो कि एक अमेरिकन मार्शल आट इस्ट हैं और अपनी मार्शल आट स्किल्स के थूरू इन्होंने बड़ी फिट्नेस है वो आपकी टाइनिंग टेवल पर डिसाइड होती है कि क्या आप खाते हैं किस टाइम आप खाते हैं कैसे आप खाते हैं साथवे नंबर पर आता हैं टोनी जा आपने इनकी मूवी देखी होगी ओन बैग जो कि बहुत ही फेमस और जिसमें बहुत से स्टंट्स हैं जिसमें फाइटिंग स्किल्स हैं जिसमें मोई थाई का पार्ट है ये थाइलेंड के हैं और इन्होंने अपनी पहली मूवी से ही अपना नाम कमाना शुरू किया लेकिन जो वर्ल्ड में इनका नाम फैला वो ओन बैग सीरीज से फैला था तो आप इनके स्टंट्स इनकी फाइटिंग स्किल्स आप देख सकते हैं उस मूवी में इसके बाद जो छटे नमबर पर आते हैं वह हैं इंडिया के विद्धुज जामवाल जिन्होंने मार्शलाट की स्किल्स बच्पन से ही सीखनी शुरू की थी जो कि इंडियन की एंसियंट मार्शलाट कलरी पैट 2 में उन्होंने मार्शलाट सीखा और अपनी स्किल्स को पूरे वर्ड में बजाया है इसके बाद आते हैं पांचवे नमबर पर माइकल याइन ये बहुत अच्छी स्वार्ड ब्लेयर हैं और मार्शलाट स्किल्स इनकी बहुत अच्छी हैं ये बहुत सी मुवीज में रोल प्ले करते हैं और अपनी मार्शलाट स्किल्स से वर्ड में जानी जाती है इसके बाद आते हैं फौर्थ नंबर पे टोनी याइन जो कि आपने इप मैन मुवीज में देखे हैं जिनकी विंचूं मार्शल आठ उन्हों ने अपनी इसमें शो किये और अपनी फाइटिंग स्केल्स अपनी स्पीड के थूँ ये जाने जाते हैं अगर किसी को विंचूं सीखना है तो वो इनकी मुवीज देखकर इनकी वीडियोज देखकर सीख सकते हैं तीसरे नंबर पर आते हैं कुम्फू मास्टर जैटली जो कि वर्ड फेमस है इनकी बहुत सी पुरानी मुवीज और जो न्यू मुवीज हैं उसमें इनोंने कुम्फू की स्किल्स दिखाई हैं और वैसे तो ये स्वार्ट चलाने में भी माहिर हैं और इनकी स्पीड बहुत ज़्यादा तेज है अकसर ये कुम्फू की मुवीज में आपको देखने को मिलेगी इसके बाद आते हैं हमारे जैकी चैन जो दूसरे नंबर पर है जैकी चैन मार्शल आट में अपना एक मुकाम हासिल कर चुक हैं और इने आसकर आवाद भी मिला हुगा है ये अपने पारकोर अपनी फ्लिप्स अपने स्टंट से जाने जाते हैं ये बहुत सी मूवीज में कॉमेडी का रोल भी प्ले करते हैं और ओडियन्स को इंजॉय भी कराते हैं एंटरेटेन्मेंट के साथ साथ ये अपनी फाइटिंग स्कील से भी जाने जाते हैं और जो सबसे पहले आते हैं उनका नाम पूरी दुनिया जानती है जिने मार्शलार्ट का भखवान कहा जाता है वो है प्रूसली प्रूसली इतनी स्पीड में अपनी किक्स पंच करते थे कि कैमरे को उन्हें स्लो करकर देखना पड़ता था कि कहां उन्हों ने किस स्पीड से किक्क की जो कि कैमरे में कैप्चर भी नहीं हो पाते थी प्रूसली बहुत ही अन्थुसेस्टिक और बहुत ही डेडिकेटड मार्शलार्ट प्लेयर है जो मार्शलार्ट के लिए अपनी जी जान से लगे रहते थे इन्होंने बहुत कम उमर में अपना नाम कमाया था और बहुत कम उमर में ये हमें छोड़ कर चले गए थे तो पुरूसली इस मार्शलाट की फिल्ड में भकवान माने जाते हैं ये जो टॉप टैन मार्शलाटिस्ट हैं ये वर्ल्ड में सबसे उपर आते हैं वैसे तो आप जानते होंगे टाइगर शौफ इंडिया में बॉलिवुड में वाक करते हैं लेकिन उनका टॉप 10 में मार्शलार्ट में नाम नहीं आता अगर ये टॉप 15 की लिस्ट होती तो उनका भी नाम इसमें जरूर शामिल होता आई होप ऐसे ही आप हमारे वीडियोज देखते रहेंगे और फॉलो करते रहेंगे थैंक्स वाचिंग